अभी हाल ही में आप लोगों ने सुना होगा कि afzal khan की जो कब्र है इसके इर्द गिर्द बुलडोजर चलाया गया है, अवैध निर्माण हटाया गया है और इसी को लेकर कोई पीआईएल दाखिल की है सुप्रीम कोर्ट में और सुप्रीम कोर्ट ने महाराष्ट्र सरकार से जवाब भी मांगा है। और देखिए, इस तरह का कोई भी टॉपिक अगर चर्चा में रहता है, हिंदू मुस्लिम की बात होती है, तो मुझे लगता है कि उसके बारे में आप लोगों को एक सामान्य जानकारी भी रखनी चाहिए। और अगर आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उन एग्जाम में इस तरह के क्वेश्चंस भी पूछ लेते हैं। यहाँ सबसे पहले आप देखिए, आपको afzal khan के बारे में मालूम होना चाहिए, फिर शिवाजी महाराज का भी उल्लेख होता है, उनके बारे में मालूम होना चाहिए, सुप्रीम कोर्ट के बारे में मालूम होना चाहिए और महाराष्ट्र के बारे में मालूम होना चाहिए। तो आप लोग स्क्रीन पर कुछ पिक्चर भी देख रहे होंगे और कहा जाता है कि शिवाजी महाराज ने afzal को मार दिया था। एक बार आप लोग महाराष्ट्र को देख लीजिए, पहले महाराष्ट्र में बात हो रही है और पहले भी आप देखते हैं कि महाराष्ट्र बड़ा चर्चा में भी रहा है राजनीतिक उठापटक के कारण। आप देखते हैं कि पहले यहाँ के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे हुआ करते थे, फिर इनकी बात जो शिवसेना थी जिसकी स्थापना 1966 में बाला साहब ठाकरे ने की थी, उसी में टूट-फूट हुई और एकनाथ शिंदे इन्हीं के विधायक बीजेपी के साथ मिलकर सरकार बनाई। और आप देखेंगे कि महाराष्ट्र की स्थापना 1 मई 1960 में की गई थी। मुंबई इसकी राजधानी हो गई और इसकी सीमा गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, कर्नाटक, गोवा से लगती है। वर्तमान में यहाँ की राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी हैं, मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे हैं। विधानसभा में 288 सीटें हैं, विधान परिषद में 78 सीटें हैं, राज्यसभा में 19 सीटें हैं, लोकसभा में 48 सीटें हैं। और महाराष्ट्र का अगर क्षेत्रफल आप लोग देखें तो 3,07,713 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है आपका महाराष्ट्र। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा इसके बारे में। और पहले नंबर पर आप देखते हैं राजस्थान है, दूसरे पर आपका मध्य प्रदेश और तीसरे पर क्षेत्रफल में महाराष्ट्र है आपका, ठीक है। तो आप देखेंगे कि हाल ही में सर्वोच्च न्यायालय ने यानी कि सुप्रीम कोर्ट ने afzal khan के मकबरे के आसपास चलाए गए विध्वंस तोड़फोड़ अभियान पर महाराष्ट्र सरकार से जवाब मांगी है। और सुप्रीम कोर्ट की यहाँ बात हो रही है तो आप सभी जानते हैं कि हमारी सर्वोच्च अदालत है और इसकी स्थापना की अगर हम लोग बात करें तो 28 जनवरी 1950 में इसकी स्थापना हुई थी। एक संवैधानिक संस्था है, संविधान के अनुच्छेद 124 के तहत इसकी स्थापना की बात की गई है। वर्तमान में आप देखेंगे 34 न्यायाधीश हैं, एक आपका मुख्य न्यायाधीश है, तैंतीस अन्य न्यायाधीश देखने को मिलेंगे। इसमें अगर न्यायाधीशों की कार्यकाल की सेवानिवृत्ति की उम्र की बात करें तो पैंसठ साल रखी गई है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और न्यायालय ने कहा है कि इन रिपोर्टों में ढांचे की प्रकृति या प्रकार और क्या कथित अनधिकृत संरचनाओं को हटाने के लिए उचित प्रक्रिया का पालन किया गया था या उल, का उल्लेख होना चाहिए। और महाराष्ट्र सरकार ने कहा है कि विध्वंस अभियान समाप्त हो गया है और सरकारी व वन भूमि पर बने अवैध ढांचों को ध्वस्त कर दिया गया है। अफजल खान के मकबरे पर विवाद क्यों है? तो कुछ हिंदू समूहों का ऐसा मानना है, हिंदू समूहों का ऐसा आरोप है और मानना भी है। क्या मानना है इनका? कि हजरत मोहम्मद अफजल खान मेमोरियल सोसाइटी ने अनाधिकृत निर्माण कर मकबरे का विस्तार किया है और कहा जाता है कि पहले इतना मकबरा बना हुआ था, फिर आप देखेंगे आप लोग वर्तमान में इस तरह का बना दिया गया है, तो अवैध एक तरह से निर्माण किया गया है ऐसा कहा जा रहा है। और मामले में वर्ष 2004 में एक व्यक्ति द्वारा विध्वंस की मांग करते हुए जनहित याचिका आवेदन दायर किया था और हिंदू समूहों ने यह भी दावा किया कि सोसाइटी मारे गए कमांडर के सम्मान में विभिन्न गतिविधियों की मेजबानी करके शिवाजी की भूमि, महाराष्ट्र ऐसा कहा जाता है, आप देखिए शिवाजी की भूमि है, और स्वराज के दुश्मनों का महिमा मंडन भी कर रही है। अफजल खान की बात करें तो आप देखते हैं कि वह सत्रहवीं शताब्दी में बीजापुर के आदिल शाही सल्तनत में सेनापति था और छत्रपति शिवाजी के उदय और क्षेत्र पर बढ़ते नियंत्रण के साथ अफजल खान को दक्कन क्षेत्र में इनके क्षेत्राधिकार को सीमित करने वाले व्यक्ति के रूप में देखा गया था। अफजल खान ने अपने दस हजार घुड़सवारों के साथ बीजापुर से बाई तक मार्च किया और रास्ते में शिवाजी के नियंत्रण वाले क्षेत्रों में लूटपाट की। और शिवाजी ने प्रतापगढ़ के किले में एक युद्ध परिषद बुलाई और जहां उनके अधिकांश सलाहकारों ने उनसे शांति स्थापित करने का आग्रह किया। हालांकि शिवाजी पीछे हटना नहीं चाहते थे और उन्होंने अफजल खान के साथ एक बैठक मीटिंग बुलाई और इस मुलाकात के दौरान अफजल खान द्वारा षड्यंत्रपूर्वक शिवाजी पर किए गए हमले की जवाबी कार्रवाई में शिवाजी विजयी हुए और इसके बाद मराठों के हाथों आदिल शाही सेना का पराजय हुआ। तो यहाँ आप देखते हैं कि इनके साथ षड्यंत्र किया जा रहा था, उसी में आप देखेंगे जवाबी कार्रवाई में शिवाजी ने अफजल को मार दिया। और मराठा सूत्रों के अनुसार खान के अवशेषों को किले में दफनाया गया था और शिवाजी के आदेश पर एक मकबरे का निर्माण किया गया था। और अनुग्रह कार में शिवाजी ने अफजल खान के अवशेषों पर एक मकबरा बनवाया और उसके सम्मान में एक टावर का निर्माण भी कराया, जिसे आज भी प्रतापगढ़ में अफजल बुरुज के नाम से जानते हैं। अफजल खान की तलवार को शिवाजी और उनके वंशजों के शस्त्रागार में एक मूल्यवान ट्रॉफी के रूप में संरक्षित किया गया है। अब आप लोगों के मन में ये आ रहा होगा कि छत्रपति शिवाजी कौन थे, छत्रपति शिवाजी कौन थे आखिर? तो आप देखेंगे शिवाजी की बात करें तो मराठा साम्राज्य की प्रथम सम्राट छत्रपति, इनका जन्म कहते हैं कि 19 फरवरी 1630 में हुआ था, सिवनी, शिवनेरी किला अहमदनगर सल्तनत में, जो वर्तमान में आप देखेंगे महाराष्ट्र का क्षेत्र है। और 3 अप्रैल 1680 में रायगढ़, रायगढ़ किला महाड़ मराठा साम्राज्य महाराष्ट्र में इनका, इनकी डेथ हो गई थी। और ये आप देखेंगे इनका शासन रहा है 1674 से 80 के बीच, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और शिवाजी, छत्रपति शिवाजी महाराज भी इन्हें कहा जाता है। आप लोग एक भारतीय शासक और भोंसले मराठा कबीले के सदस्य थे। और शिवाजी ने बीजापुर की गिरती हुई आदिल शाही सल्तनत से अपना स्वतंत्र राज्य बनाया और जिसने मराठा साम्राज्य की उत्पत्ति का गठन किया। और 1674 में उन्हें औपचारिक रूप से रायगढ़ किले में अपने दायरे के छत्रपति का ताज पहनाया गया था। और आप देखते हैं कि इनके नाम पर भी, छत्रपति महाराज के नाम पर भी आप देखते हैं महाराष्ट्र की पूरी राजनीति टिकी रहती है। क्या होती रहती है? राजनीति होती रहती है। तो हाँ, ये आप लोग इतिहास की पुस्तकें पढ़ेंगे तो इन्हें महान शासक बताया गया है छत्रपति महाराज को। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। यही जानकारी आप लोग एक सामान्य जानकारी देख जरूर लिया करिएगा। क्वेश्चंस पूछे जाने की पूरी संभावना इस तरह के टॉपिक से बनी रहती है। फिर चाहे आप लोग सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हो, स्टेट पीसीएस की तैयारी कर रहे हो, सेंट्रल के और भी एग्जाम होते रहते हैं, स्टेट लेवल के एग्जाम होते रहते हैं। तो और भी बताइए, किसी टॉपिक में डाउट हो, बात करनी हो तो आप लोग उस पर भी हम लोग बात कर लेंगे।